Lok Sabha चुनाव से पहले Congress को झटके पर झटके लगते चले जा रहे हैं। Rahul Gandhi की यात्रा के बाद भी Congress में भगदड़ मच गई है। हर राज्य में Congress की स्थिति डामाडोल है। पार्टी की अंदरूनी कलह बाहर आ गई है। Lok Sabha चुनाव से पहले Congress को एक और बड़ा झटका लगा। Congress के लिए 2024 Lok Sabha चुनौती से कम नहीं था। Congress के लिए परेशानी ये है कि उसे समझ ही नहीं आ रहा कि उसकी लड़ाई किससे है, BJP से या अपने पराये होते कांग्रेसियों से। Congress के लिए Lok Sabha चुनाव दोहरी चुनौती लेकर आ रहा है। एक तरफ PM Modi की राष्ट्रवादी सोच से लड़ना है तो दूसरी तरफ अपने ही नेताओं के मन में Congress के लिए सकारात्मक विचार पैदा करना है, क्योंकि Congress के नेताओं को तो समझ में आने लगा है कि Congress में रहकर उनको राजनीतिक लाभ तो मिलने से रहा, बल्कि जो बची कुची राजनीति बची है वो भी खत्म हो जाएगी। इस कतार में कई लोग हैं और राजनीतिक हलके में हल्ला ये है कि कहीं Kamal Nath की भी इस चुनावी साल में BJP के वो ना हो जाएं। उनके हाव भाव से इन अटकलों को और पुख्ता बनाने में मदद मिलती है। कैसे, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। Lok Sabha चुनाव से पहले Congress को एक के बाद एक कई झटके लगे। मिलिंद देवड़ा, अशोक चौहान जैसे कद्दावर नेताओं ने ग्रैंड ओल्ड पार्टी को अलविदा कहा और अब मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath भी न कहीं BJP में शामिल हो जाएं, इसको लेकर Congress की टेंशन बढ़ गई होगी। Kamal Nath ने जो सिग्नल दिया है उससे Congress की नींद जरूर उड़ गई होगी, क्योंकि BJP में शामिल होने के सवाल को Kamal Nath टाल गए। दरअसल Kamal Nath छिंदवाड़ा पहुंचे, जहां पर पत्रकारों ने जब उनसे BJP में शामिल होने को लेकर सवाल किया तो उन्होंने इस सवाल को टाल दिया। पत्रकारों ने Kamal Nath से Lok Sabha की पूर्व स्पीकर Sumitra Mahajan के जय श्री राम बोलो और BJP में आ जाओ वाले बयान पर सवाल पूछा। इस पर Kamal Nath ने कहा कि वो जो कह रही हैं वो छोड़िए, आप लोग क्या कह रहे हैं ये बताइए। हाल ही में BJP नेत्री Sumitra Mahajan ने Kamal Nath और उनके बेटे नकुलनाथ के लिए कहा था कि जय श्री राम बोलकर BJP में चले आइए। उनके इस बयान के बाद राजनीतिक हलकों में तरह तरह के कयास लगाए जाने लगे। हालांकि Sumitra Mahajan के इस बयान के बाद कई कांग्रेसियों ने BJP का दामन थामा है, जिनमें Kamal Nath के एक करीबी नेता भी शामिल हैं। बीते दिनों ही मध्य प्रदेश में Congress पार्टी के विदिशा जिले के अध्यक्ष राकेश कटारे, टीकमगढ़ के पूर्व विधायक दिनेश अहिरवार, छतरपुर के पूर्व मंडी उपाध्यक्ष कैलाश द्विवेदी समेत कई नेताओं ने BJP की सदस्यता ली है। जिस तरह से Congress में भगदड़ मची हुई है उससे कहना मुश्किल है कि अब Congress के कौन से नेता BJP में शामिल होने जा रहे हैं। Lok Sabha चुनाव तक Congress कहीं तीन लोगों की पार्टी बनकर ही न रह जाए। अगर Kamal Nath ही BJP में शामिल हो गए तो Congress में कौन बचेगा, ये कहना मुश्किल है। अब देखना है कि क्या Kamal Nath Congress का दामन छोड़कर BJP के आंगन में अपना बिस्तर लगाते हैं या Congress में ही रहते हैं। लेकिन फिलहाल Kamal Nath द्वारा BJP में शामिल होने के सवाल को टालने से Congress आलाकमान की नींदें जरूर उड़ गई होंगी।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।